अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और आज के इस लेक्चर में हम exercise 2.3 के Question 37 से 41 तक सोल्व करेंगे। और इस लेक्चर में हम लिमिट स्टेटमेंट को प्रूव करने जा रहे हैं। अच्छा, जब हमने डेफिनेशन पढ़ी थी ना शुरू में, प्रिसाइज डेफिनेशन जो आपके सामने ये लिखी भी हुई है, तो आपको मैंने एक चीज़ बताई थी कि इस डेफिनेशन की मदद से, ये जो epsilon delta definition है, आप किसी फंक्शन की लिमिट को वैल्यूएट तो नहीं कर सकते, अलबत्ता वेरीफाई ज़रूर कर सकते हैं। तो आज एक तरह से हम वही काम करने जा रहे हैं, ठीक है। आपके पास इन क्वेश्चंस में फंक्शंस की लिमिट पहले से उसने वैल्यूएट करके हमें बताई हुई है, आपने जस्ट इसको वेरीफाई करना है, इसे प्रूव करना है। उसका तरीकाकार ये होगा कि हम किसी भी गिवन epsilon के लिए डेल्टा की वैल्यू फाइंड करेंगे और अब डेल्टा की वैल्यू आएगी इन टर्म्स ऑफ epsilon, यानी आप जो भी epsilon पिक करें उसके मुताबिक हमें डेल्टा मिलना चाहिए सच that कि ये जो कंडीशन है या ये जो डेफिनेशन है ये सेटिस्फाई करे, ठीक है। काम बिल्कुल मुश्किल नहीं है, बस एक तरह से जो हम पिछले लेक्चर्स कवर करते आ रहे हैं जिसमें हमने डेल्टा की वैल्यू ही फाइंड की थी, उसमें पर्टिकुलर वैल्यू फाइंड करते थे चूँकि epsilon गिवन होता था। आज epsilon गिवन नहीं है, हम इन जनरल काम करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं Question 37 में। सब कुछ डाटा वगैरह हमारे पास गिवन है, यानी अगर आप देखें तो आपके पास c की वैल्यू 4 है, फंक्शन आपके पास f of x वो है 9 माइनस एक्स, ठीक है, c की वैल्यू आपके पास है 4 और l लिमिट ये 5 आ रही है, ठीक है। तो हमें बेसिकली इस केस में क्या करना है, हमें वैल्यू फाइंड करनी है डेल्टा की। यानी अगर मैं डेफिनेशन को इन वैल्यूज़ के मुताबिक लिखूं तो x माइनस सी होता है, तो हम लिखेंगे x minus four is less than delta, this must implies f of x minus L which is 5 is less than epsilon. So ये डेफिनेशन है आपकी लिमिट की, ठीक है। तो हमें हर लिमिट की, हर epsilon के लिए डेल्टा वैल्यूएट करना है, ठीक है। तो तरीकाकार वही रहेगा। आप यूँ कह सकते हैं कि हम अपना काम दो स्टेप्स में फॉलो करते थे। आपने इस इनक्वालिटी से शुरू करना है, यहाँ से आपको एक x का इंटरवल मिलेगा जो कि epsilon पर डिपेंड कर रहा होगा। उसके बाद आपने इस इनक्वालिटी पे आ जाना है, यहाँ से भी x का इंटरवल मिलेगा जो डेल्टा पे डिपेंड कर रहा होगा। फिर आपने एंड पॉइंट्स को कंपेयर करना है और वहाँ से फिर डेल्टा की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप जानते हैं हम पहले कोई एक दो क्वेश्चंस प्रॉपर फॉर्मेट के मुताबिक करते हैं, बाद में चूँकि फिर लेक्चर लेंथ ही ना हो जाए, थोड़ा हम स्पीड पकड़ के डायरेक्ट स्टेप भी करते हैं। तो पहले दो क्वेश्चन जो हैं वो आप आ, अच्छे से अगर सुनेंगे तो मेरे ख्याल में बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। So nine minus x f of x है, माइनस फाइव।
this is less than आपके पास Epsilon, ठीक है। नाइन माइनस फाइव आप जानते हैं क्या आंसर होता है इसका, फोर आ जाएगा, ठीक है, और फोर माइनस एक्स, तो हमारे पास जो इनइक्वालिटी बन रही है four minus x absolute value is less than epsilon. अब आप इसको ओपन करेंगे, ठीक है, minus epsilon is less than four minus x and this is less than epsilon. हमें चूँकि एक्स का इंटरवल चाहिए तो जो एक्स के अलावा जितने भी टर्म्स हैं उन्हें हम ख़त्म करते हैं। ख़त्म करने के लिए देखिए यहाँ पर क्या है, फोर है, ऐड हो रहा है ना, फोर प्लस का है, तो आप throughout the inequality minus four करेंगे, जिससे आपकी इनइक्वालिटी बन जाएगी minus four minus epsilon is less than minus x and this is less than epsilon minus four, ठीक है। दरमियान से माइनस और प्लस कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब माइनस बचा, माइनस ख़त्म करने के लिए माइनस से थ्रू आउट मल्टीप्लाई करें तो वो आपकी इनइक्वालिटीज़ चेंज होंगी और साइन चेंज हो जाएंगे। ये है माइनस फोर माइनस Epsilon, ये बनेगा फोर प्लस Epsilon. पहले लेस देन था, अब ग्रेटर देन आ जाएगा x and again greater than epsilon minus four है तो ये बनेगा four minus epsilon, signs change हो जाएंगे, ठीक है, बस इतना ही काफ़ी है। अब ज़रा हम प्रॉपर तरीके से इसकी इनइक्वालिटी ग्रेटर देन है ना, तो इनको थोड़ा सा आप कह लें कि रीअरेंज करके लिख सकते हैं। इस टर्म को पहले लिख लें four minus epsilon, this is less than x and x is less than four plus epsilon. तो ये जो आप इंटरवल देख रहे हैं एक्स का, ये आपके पास इन टर्म्स ऑफ Epsilon आया। सेकंड, अब आपने जो काम करना होता है वो second inequality which is x minus c, और सी की वैल्यू अगर मैं डायरेक्टली यहाँ पर लिख दूँ, ठीक है, सी की वैल्यू आपके पास क्या है, फोर है, तो ये आपके पास आ जाएगा जी x minus four is less than delta. यहाँ से आपके पास एक एक्स का interval in terms of delta आएगा, लेकिन उससे पहले ज़रा हम ओपन करें, minus delta is less than x minus four is less than delta. Minus four है तो सारी हर तरफ आप फोर ऐड कर दें तो वो बनेगा four minus delta is less than x and this is less than four plus delta. तो एक इंटरवल एक्स का ये आ गया, एक इंटरवल ये नीचे था। तो हम अब इनको, इनके एंड पॉइंट्स को कंपेयर करेंगे, मतलब राइट वैल्यू को राइट के साथ कंपैरिजन होगा और लेफ़्ट का लेफ़्ट के साथ कंपैरिजन होगा। यानी ये इधर लेफ़्ट आपके पास है फोर माइनस डेल्टा और यहाँ पर है फोर माइनस Epsilon, ठीक है, और राइट वाली तरफ है फोर प्लस डेल्टा और यहाँ पर है फोर प्लस Epsilon. डेल्टा की वैल्यू हमें चाहिए, यहाँ से फोर और फोर कैंसिल आउट हो जाएंगे, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो अगर मैं थोड़ा डायरेक्ट लिखूँ तो डेल्टा की वैल्यू Epsilon आएगी। बाय the way यहाँ से भी Epsilon ही आ रही है, तो दोनों वैल्यूज़ खैर सेम आ गई हैं। सेम ना आती तो फिर हमने स्मॉलर पिक करनी थी। तो इसका मतलब है हमारे पास जो डेल्टा का आंसर आ गया that in terms of epsilon, वो आ गया Epsilon, यानी दोनों सेम होंगे। अब लाजमी नहीं है कि डेल्टा की सिर्फ यही वैल्यू वर्क करे, ठीक है, आप इससे छोटी भी कोई वैल्यू लेंगे वो भी वर्क करेगी फॉर एनी गिवन Epsilon. ठीक हो गया। ओके, नेक्स्ट मूव करते हैं 38, जो कि तकरीबन कोई सिमिलर टाइप ही है, चूँकि लीनियर फंक्शन गिवन है यहाँ पर भी। तो सबसे पहले इसमें देख लें, फंक्शन आपके पास है एफ ऑफ एक्स, हम नाम दे देते हैं, दिस इज़ थ्री एक्स माइनस सेवन। सी जिसको हम लिमिट पॉइंट बाज़ औक़ात कह देते हैं, दिस इज़ 3, और एल जो आपकी लिमिट है दिस इज़ 2। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं। F of x minus L is less than epsilon. ये इनइक्वालिटी हम बेसिकली स्टेटमेंट को, लिमिट को प्रूव करने जा रहे हैं बाय यूजिंग द डेफिनेशन। तो उसके लिए हमें डेल्टा वैल्यूएट करना है जो कि इन टर्म्स ऑफ Epsilon आएगा। ठीक है, और एफ ऑफ एक्स की वैल्यू पुट कीजिए विच इज़ थ्री एक्स माइनस सेवन, एल की वैल्यू है 2 is less than epsilon, minus seven minus two बनेगी माइनस का nine is less than epsilon. अब आप इसको ओपन कर सकते हैं तो हमारे पास आ जाएगा minus epsilon is less than three x minus nine is less than epsilon. ठीक है, हमें चाहिए नाइन, अ, एक्स की वैल्यू, तो सबसे पहले कांस्टेंट को ख़त्म करने के लिए ये माइनस नाइन हो रहा है ना, तो आप थ्रू आउट नाइन ऐड करेंगे, वो बन जाएगा 9, फिर minus epsilon is less than three x, three x and this is less than nine plus epsilon. अब 3 ख़त्म करने के लिए 3 से ओवरऑल डिवाइड कर दें, तो जब लेफ्ट साइड को डिवाइड करेंगे तो ये बनेगा 3 माइनस Epsilon डिवाइडेड बाय 3। ठीक है, चूँकि नाइन ओवर थ्री थ्री बचेगा तो डायरेक्ट लिख दिया मैंने, is less than 3 plus epsilon divided by 3। सो ये हमारा इंटरवल बना in terms of, uh, epsilon, x का इंटरवल है ये। ठीक हो गया। ओके, सेकेंड इनइक्वालिटी पे आ जाएं which is x minus c is less than delta. C की वैल्यू आपके पास है 3 इस केस में, तो x minus three is less than delta. Open करेंगे तो ये बनेगा minus delta is less than x minus three and this is less than delta. X चाहिए, माइनस थ्री ख़त्म करना है, 3 ऐड कर दें तो ये बनेगा 3 minus delta is less than x and is less than 3 plus delta. तो ये इंटरवल हमारे पास एक्स का इन टर्म्स ऑफ, uh, डेल्टा बन गया। ठीक है, तो अब बेसिकली हम इसे क्या करेंगे, अब हम इसको कंपैरिजन करेंगे पिछले वाले इंटरवल के साथ। ठीक है, लेफ़्ट एंड पॉइंट को लेफ़्ट के साथ और राइट एंड पॉइंट को राइट के साथ। तो लेफ़्ट एंड पॉइंट है 3 माइनस डेल्टा, यहाँ पर है 3 माइनस Epsilon ओवर 3। ठीक है, राइट साइड पे देखें तो 3 प्लस डेल्टा, यहाँ राइट साइड पे देखें तो 3 plus epsilon over 3, 3 and 3 will cancel out, तो डेल्टा की वैल्यू यहाँ से बन रही है, माइनस भी कैंसिल हो जाएंगे, ये बन रही है epsilon डिवाइडेड बाय 3। यहाँ से भी by the way same term आ रही है, तो del is equal to epsilon over 3, ठीक है। तो मैक्सिमम जो आप अपने epsilon डेल्टा को चूज़ कर सकते हैं ना, वो epsilon का 1/3 ले सकते हैं, इससे छोटी वैल्यूज़ भी ले सकते हैं, वो भी काम करेंगी, इससे बड़ी नहीं ले सकते बस, ठीक है। तो epsilon डिवाइडेड बाय 3 इसकी आप कह सकते हैं कि, अ, मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। ये इसका आंसर हो सकता है, इससे छोटी वैल्यू भी वर्क करेंगी। तो चूंकि आपके पास देख रहे हैं दोनों टर्म्स हमारे पास, अ, सॉरी टर्म्स कह रहा हूँ, दोनों वैल्यू सेम आ गई हैं, तो एग्जैक्टली फिर यही हमारा आंसर होगा, epsilon डिवाइडेड बाय 3, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 पे अब थोड़ी हम स्पीड पकड़ेंगे ज़रा। सो एफ ऑफ एक्स आपके पास इसमें है square root x minus five, c की वैल्यू आपके पास आ रही है 9, limit point L is 2। सो हम स्टार्ट करते हैं f of x minus L, f of x है x minus five square root, L है 2 is less than epsilon. Open कीजिए, ये बनेगा minus epsilon is less than square root of x minus five minus two is less than epsilon. Minus two ख़त्म करना है, 2 ऐड करें तो ये बनेगा 2 minus epsilon less than square root x minus five is less than 2 plus epsilon. Square root, अ, ख़त्म करने के लिए स्केयर ले लें हर तरफ, तो ये बनेगा 2 माइनस epsilon का square is less than x minus five is less than 2 plus epsilon का स्केयर, ठीक है। माइनस फाइव ख़त्म करने के लिए 5 ऐड कर दें तो ये बनेगा 5 plus 2 minus epsilon square is less than x and this is less than 5 plus 2 plus epsilon का होल स्केयर। तो ये इंटरवल आ गया। हाँ, इसको फर्दर सिंप्लीफाई किया जा सकता है, लेकिन अभी ज़रूरत नहीं है, वो बाद में कर लेंगे। अब आ जाए दूसरी इनक्वालिटी पे, which is x minus c, c है 9 is less than delta. Open करेंगे तो ये बनेगा minus delta is less than x minus 9 is less than delta. 9 add कर दें तो ये 9 माइनस डेल्टा और 9 प्लस डेल्टा, ये आपका x का इंटरवल बनेगा। अब बारी आती है कंपैरिजन की, left with left and right with right. So तो आपके पास 9 माइनस डेल्टा यहाँ से लेफ़्ट और यहाँ से लेफ़्ट आ रहा है 5 प्लस 2 माइनस epsilon का होल स्क्वायर, एंड राइट के लिए 9 प्लस डेल्टा और 5 प्लस 2 प्लस epsilon का होल स्क्वायर आ जाएगा। ऑल राइट, अब हमें डेल्टा की वैल्यू चाहिए तो इसको हम थोड़ा ज़्यादा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, क्योंकि कुछ टर्म्स हो सकता है कैंसिल आउट हो जाएं। तो ओके, सो ठीक है, तो nine minus delta is equal to five plus square open करेंगे तो ये बनेगा four plus epsilon square minus four epsilon, ठीक है। और राइट साइड चलें बल्कि पहले इसको ही देख लेते हैं। तो ये फाइव प्लस फोर क्या बनेगा, नाइन, फाइव प्लस फोर बनेगा नाइन, और नाइन यहाँ पर है, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो डेल्टा की वैल्यू माइनस डेल्टा की epsilon square minus four delta बनेगी, तो माइनस से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास बनेगा four epsilon minus epsilon square, ठीक है। और अगर आप राइट साइड को सिंप्लीफाई करते हैं तो वहाँ से भी आपके पास एग्जैक्टली, बल्कि नहीं, वहाँ से सेम नहीं आएगी, डिफरेंट आएगी। क्यों डिफरेंट आएगी? क्योंकि ये प्लस साइन है। चलें कर लेते हैं उसको भी। Nine plus delta is equal to five plus square open कीजिए four plus epsilon square plus four epsilon, तो यही मेन डिफरेंस था। फाइव प्लस फोर अगेन नाइन होता है, तो नाइन नाइन कैंसिल आउट, तो डेल्टा की वैल्यू हमारे पास आ रही है epsilon square plus four epsilon. अब आपने यहाँ से देखना है कि स्मॉलर कौन सी है, और वो ऑफ कोर्स ये वाली है क्योंकि माइनस आ रहा है, इसमें चीज़ें ऐड हो रही हैं, इसमें सब्ट्रैक्ट हो रही हैं, तो ज़ाहिर सी बात है आपके पास this one will be smaller one, तो यही फिर हमारी वैल्यू होगी। Delta in terms of epsilon आएगा, four epsilon minus epsilon square. कोई भी एप्सिलॉन पिक करते हैं उसके मुताबिक फिर आपका डेल्टा आ जाएगा, जिसके लिए आपकी फिर डेफिनेशन सेटिस्फाई करेगी, ठीक है। चलिए आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, वैसे ये बिल्कुल सिमिलर है पिछले क्वेश्चन से, इसमें भी फंक्शन आपका स्क्वायर रूट की फॉर्म में आ रहा है। So we have f of x is equal to four minus x का स्क्वायर रूट, सी आपके पास है ज़ीरो, एल की वैल्यू है टू, ठीक हो गया। ओके, सो आप जानते हैं हम स्टार्ट करते हैं f of x minus L के साथ। तो एफ ऑफ एक्स है फोर माइनस एक्स का स्क्वायर रूट, एल है two is less than epsilon, open करेंगे तो ये बनेगा minus epsilon is less than square root four minus x minus two is less than epsilon. Minus two है, ऐड करेंगे तो ये बनेगा two minus epsilon is less than four minus x का square root is less than two plus epsilon. अब स्केयर कर लें हर तरफ को, तो ये आ जाएगा टू माइनस एप्सिलॉन का whole square is less than four minus x is less than two plus epsilon का होल स्केयर। अब आपके पास फोर ऐड हो रहा है ना दरमियान में, ख़त्म करने के लिए माइनस करेंगे थ्रू आउट, तो वो बन जाएगा टू माइनस एप्सिलॉन का square minus four less than minus x and this is less than two plus epsilon whole square minus four, ठीक है। अब माइनस ख़त्म करने के लिए ओवरऑल माइनस मल्टीप्लाई करें, साइन सभी के सभी चेंज हो जाएंगे, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये प्लस है माइनस हो जाएगा, तो four minus two minus epsilon का होल स्केयर।
इनइक्वालिटीज़ भी चेंज हो जाएंगी। और यहाँ पर भी four minus two plus epsilon का whole square, and that's it. अब ज़रा रीअरेंज करके इस टर्म को पहले लिख लें, मतलब four minus two plus epsilon का square is less than x and this is less than four minus two minus epsilon का स्क्वायर। ठीक हो गया। चलिए तो यहाँ तक अब आपके पास जो इंटरवल बन रहा है, this is the interval for x. हमें क्या करना है, डेल्टा वाला इंटरवल भी इवेल्युएट कर लेना है और उसके लिए x माइनस सी करते हैं। सी क्या है, ज़ीरो है, is less than epsilon, zero ख़त्म हो जाएगा। ओपन करेंगे तो डेल्टा का इंटरवल सिंपली ये बन जाएगा माइनस Epsilon से Epsilon तक। अब बारी आती है आपके कंपैरिजन की, both left and right end points को। तो ओके, लेफ़्ट की तरफ यहाँ पर है minus epsilon, sorry sorry sorry, ये देखें ना, ये Epsilon नहीं था, this one is delta, this is delta. Okay so okay, तो this is delta, ये माइनस डेल्टा और डेल्टा के इन बिटवीन होगा आपका एक्स। ठीक है, और यहाँ से अब आपको क्या करना है, कंपैरिजन uh, करना है। लेफ़्ट वाली है माइनस डेल्टा और यहाँ पे लेफ़्ट वाली है four minus two minus epsilon का स्क्वायर। राइट की तरफ देखा जाए तो ये डेल्टा और यहाँ पर है four minus two plus epsilon का, सॉरी देखें ना फिर मिस्टेक हो रही है, खैर तो टू प्लस Epsilon का स्क्वायर, ये वाली राइट वैल्यू लेनी है तो Epsilon है। अच्छा, अब आप ये थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, माइनस को अभी ऐसे ही चले रहने दें या मल्टीप्लाई कर दें, कर दें आप उस तरफ ले जाएं, तो ये बनेगा minus four plus two minus epsilon का होल स्क्वायर। ठीक है, अब स्क्वायर ओपन करें तो ये माइनस फोर तो एज इट इज़ रहेगा, स्क्वायर ओपन करेंगे तो फोर प्लस Epsilon का स्क्वायर माइनस फोर Epsilon, तो plus minus four cancel out, delta की वैल्यू आ जाएगी epsilon square minus four epsilon. अब राइट पे आ जाएं तो ये आ जाएगा delta is equal to four minus, square open करें तो ये four plus epsilon square and okay plus four four epsilon. ठीक हो गया। तो जस्ट आप जब यहाँ पर ये ओपन करेंगे इस साइड को तो हमारे पास आ जाएगा इस केस में ओके दिस इज़ टू माइनस था या प्लस था, एक मिनट ज़रा इसको हम थोड़ा सा देखें ना, मिस्टेक हो गई है असल में, वो वैल्यू थोड़ी नीचे हुई थी, छुपी हुई थी। तो हमारे पास बेसिकली राइट साइड पे जो है ना वो प्लस है और लेफ्ट साइड पे माइनस आ रहा है। खैर इसको अभी हम चेंज कर लेते हैं। देखें ये प्लस था, ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा।
ठीक है, बहरहाल इतना कोई मसला नहीं है, मसला एक्चुअली है भी है, लेकिन वो वैल्यू नीचे थी पता नहीं चल सका, तो इस वजह से ये सब वैल्यूज़ पॉजिटिव आ जाएंगी। ठीक है, यहाँ पर नेगेटिव है, यस ये नेगेटिव है, तो ये नेगेटिव की वजह से ये 4 के साथ नेगेटिव आ जाएगा। ठीक है, ऐसे ही है ना, 4 के साथ आपके पास सिंपली, अ, नेगेटिव साइन आ जाएगा। Okay, 2 minus epsilon and this one is minus epsilon. Okay, तो अब आपके पास 4 minus 4 minus epsilon square, minus multiply करेंगे ये प्लस हो जाएगा, तो कैंसिल आउट। डेल्टा की वैल्यू क्या बनेगी, 4 epsilon minus epsilon square. तो अब हमें स्मॉलर चूज़ करनी है, स्मॉलर कौन सी है, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह इसमें आपके पास स्मॉलर वैल्यू जो आ रही है वो ये माइनस वाली आ रही है। ये ऑब्वियस सी बात है ना, आपके पास चीज़ें माइनस में हों तो कम हो रही होती हैं, ये दो टर्म्स ऐड होंगी तो कोई बड़ी वैल्यू आएगी, माइनस होंगी तो छोटी आएगी, तो हमें छोटी चूज़ करनी है which is 4 epsilon minus epsilon square. Okay, आज का लास्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। हमारे पास, अ, 20 मिनट्स हो चुके हैं ऑलमोस्ट, चलें खैर ठीक है। अच्छा, अब इसमें ना एक काम, चूँकि फंक्शन पीस वाइज आ गया तो फंक्शन चूज़ कौन सा करेंगे। आप देख रहे हैं कि इसमें एक एक्स स्क्वायर है, दूसरा 2 है, 2 इज़ अ कांस्टेंट फंक्शन, ठीक है, और ये तो एग्जैक्टली डिफाइन भी है 1 पर, इसकी वैल्यू हमारे पास 2 आ रही है, बट उसने क्या कहा हुआ है कि लिमिट का आंसर क्या आ रहा है, 1 आ रहा है। तो अगर आप लिमिट वैल्यू करते हैं 1 पर तो ये फंक्शन तो नहीं ना चूज़ होगा, ठीक है ना, चूँकि 1 पर लिमिट वैल्यूट करने के लिए अपर फंक्शन हम चूज़ करेंगे, वैसे भी उसने दे दिया हुआ है कि फंक्शन की लिमिट 1 आ रही है, ठीक है। फंक्शन के मुताबिक और इस लिमिट के मुताबिक हम जो फंक्शन चूज़ करने वाले हैं वो एक्स स्क्वायर है, इसी की लिमिट ही आपके पास 1 आ रही है ना एक्स स्क्वायर की अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन। तो बहरहाल सी 1 है, लिमिट पॉइंट एल भी 1 है, बाकी क्वेश्चन सेम है। इसका बस इतना ही काम था जो हमने ये ले लिया यहाँ पे, और अब आपके पास एग्जैक्टली आपको सेम काम करना है, ठीक है। बट एक बात याद रहे कि जो हमने फंक्शन चूज़ किया है, ये वाला फंक्शन, ये x is equal to 1 के लिए डिफाइन नहीं है, तो ये आपको साथ साथ लाजमी मेंशन करना पड़ेगा, क्योंकि ये ऑलरेडी उसने बल्कि लिखा हुआ है this function is defined for x is not equal to 1। ठीक हो गया ना। चलिए तो ओके, हमारी इनइक्वालिटी जहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, f of x minus L which is 1 is less than epsilon. Open करेंगे तो ये बनेगा minus epsilon is less than x square minus 1 is less than epsilon. Minus 1 ख़त्म करने के लिए 1 ऐड करेंगे थ्रू आउट, तो ये 1 minus epsilon is less than x square, this is less than 1 plus epsilon.
अब आप स्क्वायर रूट ले लेंगे तो वो बनेगा square root of one minus epsilon is less than, यहाँ पर जब आप एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट लेते हैं ना तो वो बाय डेफिनेशन उसका आंसर आता है एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एक्स, ठीक है, and this is less than one plus epsilon का, वन प्लस Epsilon का स्क्वायर रूट। अब हमारे पास तो आ गई एब्सोल्यूट वैल्यू, इसका मतलब होता है कि एक मरतबा पॉजिटिव में एक मरतबा नेगेटिव में। अब हम कैसे पता चलेगा कि हमने पॉजिटिव वाली वैल्यू लेनी है या नेगेटिव वाली लेनी है? इसका आंसर आपको देगा ये सी। आपके देखना है कि पॉजिटिव वैल्यू लेने के लिए ये जो इंटरवल बनेगा क्या इंटरवल वन को कंटेन करता है या नेगेटिव के लिए भी लेंगे तो फिर करेगा। तो ये अब आपके लिए छोटी सी असाइनमेंट है। वैसे इस चीज़ को मैं पिछले एक दो लेक्चर पहले इन डिटेल बता चुका हूँ कि आपने ये कैसे डिसाइड करना होता है, ठीक है। तो अगर आप नेगेटिव बाय द वे ले लेते हैं ना तो आपकी वैल्यूज़ एंड पॉइंट नेगेटिव में चल जाएंगे और हमारा तो पॉजिटिव है, तो सी वन जो है वो इधर से निकल आएगा बाहर। हमें तो ऐसा नहीं करना ना, सी को अप्रोच कर रहे हैं तो इसके क्लोजिंग वाले पॉइंट्स लेने हैं ना, तो तभी आएंगे जब आप एक्स की वैल्यू यहाँ पर पॉजिटिव कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो हमारा जो इंटरवल बन रहा है जी इस केस में, that is simply one minus epsilon is less than x and this is less than one plus epsilon, ठीक है। ये इंटरवल आ गया एक्स का इन टर्म्स ऑफ Epsilon. अब हमें क्या करना है, और ये एग्जिस्ट करता है near x is equal to one, आप लिख भी सकते हैं साथ में ना, माइनस एक्स लेंगे तो वो फिर एक्स इज वन के अगेंस्ट जो है उसके सराउंडिंग में कह लें, नेबरिंग में कह लें, वो लाई नहीं करेगा, ठीक है। So second inequality is x minus c, c is one is less than delta. Open कीजिए तो बनेगा माइनस डेल्टा एंड डेल्टा के दरमियान में एक्स माइनस वन आ जाएगा, और माइनस वन ख़त्म करने के लिए वन ऐड कीजिए तो one minus delta is less than x and this is less than one plus delta. अब आप राइट और लेफ़्ट एंड पॉइंट्स जो हैं वो उनको देख लीजिए, कंपेयर कर लीजिए, तो वो आपके पास वन माइनस डेल्टा और यहाँ से आ रहा है वन माइनस Epsilon का स्क्वायर रूट, और यहाँ से one plus delta is equal to one plus epsilon का स्क्वायर रूट। यहाँ से डेल्टा की वैल्यू अगर मैं थोड़ा डायरेक्ट लिखूँ तो वो आपके पास आ जाएगी one minus square root of one minus epsilon, और यहाँ से डेल्टा की value one plus epsilon minus one, यानी वन प्लस Epsilon का स्क्वायर रूट माइनस वन। अब आपने देखना है कि ये इसमें से छोटी वैल्यू कौन सी और बड़ी कौन सी है, और बाय the way इधर इतना इजी नहीं होगा इस केस में देखना, देखा जा सकता है। तो जब भी ऐसा कोई केस आ जाए तो आपने अपने डेल्टा को क्या लिखना है, मैं आपको लिख देता हूँ। आपने सिंपली यहाँ पे लिख देना minimum of, minimum of one minus square root of one minus epsilon comma दूसरी वैल्यू लिख दें, one plus epsilon square root minus one. तो जस्ट आप यूँ लिख सकते हैं। अब हमें चूँकि अभी नहीं पता ना कौन सी इसमें वैल्यू छोटी है, तो आप लिख दें मिनिमम ऑफ दीज टू, जो भी छोटी होगी वो इक्वल होगी डेल्टा के। और ये नोटेशन जो है आगे जाकर हम कई जगह पर यूज़ करेंगे, ठीक है, ये मिनिमम वाली। तो आई थिंक फिर आज के लिए इतना ही काफ़ी है। और ओके, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। नेक्स्ट दो लेक्चर जो हैं उसमें हम सेम यही काम करेंगे, यानी लिमिट जो है उसको स्टेटमेंट्स को प्रूव करेंगे। सो, आज के लेक्चर से मुतल्लिक कहीं से भी कोई क्वेश्चन क्यूरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Otherwise thank you very much.